जय श्री कृष्णा, नमस्कार, मैं मीनू M S Divya disha में आपका बहुत ज़्यादा हार्दिक स्वागत करती हूँ। आज मैं आपके लिए Magh Maas के दसवें अध्याय का महात्म लेके आई हूँ, दसवां अध्याय लेके आई हूँ, जो कि मैंने आपको हर वीडियो में जहाँ तक है बताया है कि 28 अध्याय इसमें Magh Maas के महात्म्य में है। तो 28 अध्याय में से मैं आपको 9 सुना चुकी हूँ, 9 वीडियो डाल चुकी हूँ और ये दसवां है। तो दसवां अध्याय मैं आपको सुना रही हूँ और आप जो है आप स्नान करने के बाद में मेरा वीडियो ये ऑन करके रखते हैं, दीपदान करके यानी दीपक जला के, तो आपको पूरा पुण्य आपको प्राप्त होगा। और बहुत सारी इसमें जानकारी दी गई है कि हम कौन से कर्म करें, कौन सा हम संयम रखें, क्या हम कार्य करें जिससे हमारे प्रभु हम पर प्रसन्न हो और जो कि आसानी से हमको स्वर्गलोक की स्वर्गलोक की और जो है प्राप्ति हो सकती है और भगवान हमसे बहुत ज़्यादा संतुष्ट और खुश रह सकते हैं। तो ऐसे कौन कौन से कर्म करें, ये मैं आ, आ, इसमें सब कुछ लिखा हुआ है। तो आप बहुत ज़्यादा बारीकी से ध्यान से अगर सुनेंगे सुनेंगे तो इसका आपको बहुत ज़्यादा पुण्य होगा। और ये वीडियो जो है शेयर ज़रूर कीजिएगा, प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट कर रही हूँ, क्योंकि शेयर करेंगे तो लोगों को बहुत, अगर आपके जितने भी है आपके संपर्क में जितने लोग आते हैं, अगर आप उनको शेयर करती हैं, सुनवाती हैं, सुनाती हैं, तो आपको बहुत पुण्य मिलेगा, जो कि आप कई लोगों को सुनाने का आप पुण्य प्राप्त करेंगे। तो अब मैं आपको स्टार्ट कर रही हूँ। ये दसवां अध्याय है। तो ये दसवां अध्याय। यमदूत कहने लगे कि हे वैश्य, एक बार भी गंगा जी में स्नान करने से मनुष्य सब पापों से छूटकर अत्यंत शुद्ध हो जाता है। जो गंगा जी को दूसरे तीर्थों के समान समझता है वह अवश्य नरक में जाता है। भगवान के चरणों से उत्पन्न हुई गंगा जी के पवित्र जल को श्री शिव जी अपने मस्तक में धारण करते हैं। ब्रह्मा जो संदेह रहित प्रकृति से अलग और निर्गुण है, ब्रह्मांड में उसकी मान समानता कि, किससे हो सकती है? गंगा जी का नाम हजारों हजारों भोज योजन दूर से ही लेने वाला नरक में नहीं जाता। इसलिए मनुष्य को अवश्य अवश्य अश्वमेध गंगा जी अवश्यमेव गंगा जी में स्नान करना चाहिए। हे वैश्य, जो ब्राह्मण दान लेने वा लेने का अधिकारी होकर भी दान नहीं लेता, वह आकाश के नक्षत्रों में चंद्रमा के समान है। जो कीचड़ से गौ को निकालता है, जो रोगी की रक्षा करता है या जो गौशाला में मरते हैं, वह आकाश में तारागण होते हैं। प्राणायाम करने वाले मनुष्य सदैव उत्तम गति को प्राप्त होते हैं। प्रातः समय स्नान के पश्चात जो सोलह प्राणायाम करते हैं वह घोर पापों से बच जाते हैं। जो पराई स्त्री को माता समान मानते हैं वह यम की यातना को नहीं भोगते। जो मन से भी कभी पर स्त्री का चिंतन नहीं करता वह दोनों लोगों को अपने अधीन करता है। जो पराये धन की मिट्टी के समान, जो पराये धन को मिट्टी के समान समझता है, वह स्वर्ग लोक में, स्वर्ग में जाता है। जिसने क्रोध को जीत लिया, मानो उसने स्वर्ग को ही जीत लिया हो, जीत लिया। जो माता पिता की सेवा देवता तुल्य करता है, वह यमद्वार नहीं देखता और जो गुरु की सेवा करते हैं, वह ब्रह्मलोक को प्राप्त होते हैं। शील की रक्षा करने वाली स्त्री धन्य है। शील भंग करने वाली यमलोक जाती है, जो वेदों और शास्त्रों को पढ़ते पढ़ते हैं या जो वेदों और शास्त्रों को पढ़ते हैं या पुराण और संहिता पढ़ते और सुनते हैं तथा जो स्मृति का व्याख्यान और धर्मशास्त्र समझते हैं या जो वेदांत में लीन रहते हैं, वह पाप रहित होकर ब्रह्मलोक को प्राप्त होते हैं, जो अज्ञानियों का को वेद शास्त्र का ज्ञान देते हैं, वे देवताओं से भी पूजित होते हैं। यमदूत ने कहा कि हे, कि वैश्य श्रेष्ठ यम, यमराज ने हमको वही आज्ञा दे रखी है कि तुम किसी वैष्णव को मेरे पास मेरे पास मत लाओ। हे वैश्य, पापी लोग, लोगों को इस संसार रूपी नरक को पार करने के लिए भगवान की भक्ति के सिवा, सिवाय दूसरा और कोई उपाय नहीं। भगवान की भक्ति न करने वाला मनुष्य चांडाल के समान समझना चाहिए। भगवान के भक्त अपने माता और पिता दोनों के कुलों को तार देते हैं और उनको नरक में नहीं दे, रहने देते। और जो मनुष्य वैष्णव का भोजन करते हैं, वे भी भगवान की कृपा से श्रेष्ठ गति को प्राप्त होते हैं। बुद्धिमान को सदैव वैष्णव का अन्न खाना चाहिए। इससे बुद्धि पवित्र होकर मनुष्य पाप नहीं करता। गोविंदाय नमः। इस मंत्र का जाप करता हुआ जो मनुष्य मनुष्य मृत्यु को प्राप्त होता है, वह परम धाम को प्राप्त होता है। इसमें कोई संदेह नहीं है जो ओम नमः भगवते वासुदेवाय। इस द्वादश अक्षर मन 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 मो नारायणाय द्वादक्षर मनु, मन मो नारायणाय, इस द्वादश द्वादशाक्षर मंत्र या ओम अष्टाक्षर मंत्र का जाप करता है, उसके ब्रह्म इत्यादि बड़े पाप नष्ट हो जाते हैं। तो ये था दसवां अध्याय और ये जो आप हर अध्याय को बारीकी से ज़रूर सुनिएगा। और मैंने क्योंकि ये दसवां अध्याय है, नौ नौ पहले डाल चुकी हूँ। अगर आपके पास में वो नहीं आए हैं तो आप मेरा सब्सक्राइब करेंगे तो मेरे सारे वीडियोस जो है, जो भी मैंने अपलोड किए हैं, वो सब आपके पास में पहुँच जाएँगे। आप सबका श्रवण अच्छे से कर सकते हैं। आप दो दो श्रवण करना चाहें, आप तीन तीन श्रवण करना चाहें एक साथ में तो आपको पूरे अगर आप सुनेंगे तभी आपको पूरे उसकी महत्ता आपको पता होगी कि आगे की कथा क्या है। तो इसी के साथ में मैं विदा लेती हूँ और आशा करती हूँ कि आप वीडियो मेरा शेयर करेंगे, लाइक सब्सक्राइब करेंगे और इसी के साथ में गुड बाय। अगले मैं ग्यारहवें अध्याय के साथ में फिर उपस्थित होंगी। तब तक के लिए जय श्री कृष्णा।